कोरोना वैश्विक महामारी और लॉकडाउन से देश भर के सभी सेक्टर से जुड़े लोगों को आर्थिक मंदी का फ़िलहाल सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं रियल एस्टेट से जुड़े व्यापारी भी इस मंदी से अछूते नहीं हैं। व्यापारियों का कहना है कि नोटबंदी के बाद से ही रियल एस्टेट में आर्थिक मंदी चल रही है, लेकिन अब कोरोना वैश्विक महामारी के चलते और आर्थिक मंदी को झेलना इस दौर में हम सभी को पड़ रहा है। इस सेक्टर से जुड़े हुए लोगों का कहना है कि Rajasthan सरकार ने रेरा के तहत जो कि राहत दी है, उससे क्षेत्र के लोगों को लाभ अवश्य मिलेगा, लेकिन केंद्र सरकार की ओर से आर्थिक पैकेज में घोषणा में क्षेत्र के लोगों को अभी तक निराशा ही हाथ लगी है। इस दौरान A1TV संवाददाता दिनेश कसाना ने रियल एस्टेट से जुड़े व्यवसायी अमित विजयवर्गीय से की खास बातचीत।
वैश्विक महामारी और लॉकडाउन का असर पूरे देश में सभी सेक्टरों में दिखाई दे रहा है। रियल एस्टेट के क्षेत्र की बात करें तो रियल एस्टेट के क्षेत्र में भी काफ़ी आर्थिक मंदी का सामना पहले से ही इस सेक्टर में करना पड़ रहा था, लेकिन अब कोरोना वैश्विक महामारी के चलते और आर्थिक मंदी का सामना रियल एस्टेट से जुड़े हुए लोगों को करना पड़ेगा। लेकिन हमारे साथ हैं रियल एस्टेट से जुड़े हुए लोग, उनसे हम बात करेंगे। अमित जी, कितनी आर्थिक मंदी की बात करें, पहले से रियल एस्टेट के क्षेत्र में आर्थिक मंदी थी, लेकिन कोरोना वैश्विक महामारी के चलते और ज़्यादा अब कितना इफेक्टिव है?
बिल्कुल दिनेश जी आ, मैं A1TV के सभी दर्शकों को नमस्कार करना चाहूँगा। रियल एस्टेट क्षेत्र पहले से एक आर्थिक मंदी का सामना कर रहा था नोटबंदी के बाद से ही, लेकिन अच्छी खुशखबरी की बात यह थी कि कोरोना से पहले रियल एस्टेट क्षेत्र वापस उठने लग गया था इस पिछली दिवाली के बाद में। इस कोरोना की महामारी की वजह से वापस से एक बार रियल एस्टेट क्षेत्र को एक धक्का लगा है, एक झटका लगा है। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ क्योंकि इस कोरोना में लोगों ने सबसे जो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ पहचानी है वो है उनका खुद का घर, और रियल एस्टेट चूंकि घर का सपना पूरा करता है, इसलिए मुझे उम्मीद है कि लोग वापस से अपने घर के सपने को पूरा करने के लिए बाहर आएंगे और उनकी प्रथम प्राथमिकता अब घर खरीदना होगी।
सरकार ने कुछ रेरा के जो एक्ट है उसमें सेक्शन सिक्स और एट में कुछ राहत दी है। ऐसे में जो रेरा के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें एक, एक साल तक और विस्तारित किया। किस तरह के रिलैक्सेशन जो सरकार ने दिए हैं, कितनी राहत इस जुड़े हुए लोगों को मिलेगी?
मैं हमारे जो रेरा चेयरमैन हैं श्रीमान एन सी गोयल साहब, उनका हृदय से हार्दिक आभार करना चाहूँगा कि उन्होंने इस संकट की घड़ी में Rajasthan के बिल्डर भाइयों की व्यथा सुनी और उस पर बहुत ही निर्णायक निर्णय बहुत ही तुरंत प्रभाव से लिया। पूरे भारत के अंदर तीन महीने से अधिक का समय कहीं पर भी किसी भी रेरा अथॉरिटी के द्वारा नहीं दिया गया था। हमारे श्रीमान चेयरमैन साहब ने पूरे नियमों को देखते हुए और हमारी व्यथा को सुनते हुए एक बहुत ही निर्णायक फैसला लिया और उन्होंने बारह माह का हमें समय दिया। मैं विश्वास दिलाना चाहूँगा हमारे चेयरमैन साहब को कि आपने जो ये हमारे पर उदारता दिखाई है इसका हम पूरा उपयोग करेंगे एवं हम अपने समय पे हम हम अपने कार्य को अपने समय से पहले पूरा करने का प्रण लेंगे और 12 महीने का जो आपने समय दिया है उसके पहले इस काम को करके आपको कंप्लीट करके देंगे और उम्मीद करेंगे कि भविष्य में भी कभी किसी प्रकार की हमारे बिल्डरों को कोई उचित मांग हमारी हो या कोई ऐसी समस्या हो जिसका हम समाधान नहीं ढूंढ पा रहे हों, उसमें आप हमें इसी प्रकार मार्गदर्शन देते, देते रहें।
जिन लोगों के पास घर नहीं है उनको घर अवेलेबल करवाने का काम रियेल एस्टेट से जुड़े हुए लोग करते हैं, लेकिन जिस तरह से अभी लॉकडाउन के चलते दो माह लगातार दो महीने का समय हो गया है, ऐसे में उन लोगों के सामने भी एक आर्थिक मंदी आ गई है, पैसे लोगों के पास पैसा नहीं है, तो आपको लगता है कि इन सब चीज़ों का असर आपके रियेल एस्टेट के ऊपर पड़ेगा?
इन सब चीज़ों का एक तत्काल प्रभाव रियेल एस्टेट पे पड़ सकता है, लेकिन मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि इन सब चीज़ों का दीर्घकालीन में ऐसा फर्क पड़ेगा, क्योंकि आज किसी को पैसे नहीं मिले हैं या कम मिले हैं, ये सब कुछ आज की वस्तुस्थिति है। हिंदुस्तान में जिस प्रकार तेजी से काम होता है और पहले भी हम लोगों ने जिस प्रकार बड़ी-बड़ी मुसीबतों का सामना निडरता से किया है, उसी प्रकार अगले दो महीने के अंदर वापस से सब चीज़ें हम ठीक करेंगे, हमारे लोग वापस काम करेंगे, हमें वापस लोगों की आवश्यकता होगी काम करने के लिए और ये सारी समस्याएँ दूर हो जाएगी। लेकिन जो भाव लोगों के मन में अपने घर को लेने के लिए अभी बन चुका है, ये भाव अगले आने वाले साल दो साल में जब तक वो अपना घर नहीं ले लेता है, ये भाव खत्म नहीं होंगे।
सरकार भी लगातार प्रयास कर रही है कि वापस जनजीवन पटरी पे आए, पूरी व्यवस्थाएं सुव्यवस्थित हों, लेकिन क्या कहेंगे आप सरकार के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से कि सरकार से जो मांग करना चाहेंगे कि रियेल एस्टेट के क्षेत्र में वापस उसी तरह का जनजीवन पटरी पर आए, तो ऐसे में क्या डिमांड रखना चाहेंगे सरकार?
हम सरकार का पूरे साथ हैं। सरकार जो प्रयास कर रही है वो बहुत ही तारीफ के काबिल प्रयास है। Rajasthan ने बहुत ही अच्छे तरीके से कोरोना की महामारी से युद्ध लड़ा है और अपने आप को बचा के रखा है। हम सरकार से केवल एक ही बात की गुजारिश करना चाहेंगे, वो भी हम केंद्र सरकार के माध्यम से गुजारिश करना चाहेंगे कि रियेल एस्टेट के व्यापारी जो पिछले लंबे समय से एक महामंदी को झेल रहे थे, वो इस समय केंद्र सरकार के पैकेज के अंदर बहुत सारी तरह-तरह की डिमांड अपने मन में सोचे हुए बैठे हुए थे। लेकिन बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि अभी तक रियेल एस्टेट को इस प्रकार की कोई डिमांड, कोई छूट नहीं मिली है जिनकी हमें अपेक्षाएं थी। हम सरकार से सिर्फ यही गुजारिश करेंगे, Rajasthan सरकार से, कि केंद्र सरकार के समक्ष भारत के नहीं तो Rajasthan के जो रियेल एस्टेट से जुड़े हुए व्यवसायी हैं उनकी बातें रखें और हमें कुछ ऐसी चीज़ें दिलवाएं जिनसे हमारे व्यापार को जल्दी पटरी पर लाया जा सके। क्योंकि रियेल एस्टेट अगर पटरी पर आएगा, रियेल एस्टेट अगर चालू होगा तो ही भारत का असली विकास संभव है। रियेल एस्टेट से कम से कम ढाई सौ से ज़्यादा एंसिलरी इंडस्ट्रीज जुड़ी हुई है, उन सब का विकास, उन सब में कार्यकलाप तभी संभव है जब मकानों के काम होंगे और रियेल एस्टेट आगे बढ़ेगा।
तो रियेल एस्टेट से जुड़े व्यापारियों का कहना है कि नोटबंदी के बाद से ही आर्थिक मंदी का दौर लगातार चल रहा था, जिसके चलते रियेल एस्टेट के क्षेत्र में पहले से ही आर्थिक मंदी थी, लेकिन अब लॉकडाउन के चलते और ज़्यादा इफेक्ट इस पर पड़ा है। लेकिन सरकार की ओर से रेरा के तहत जो राहत दी गई है उससे काफ़ी राहत रियेल एस्टेट से जुड़े हुए लोगों को मिलेगी। वीडियो जर्नलिस्ट रामकिशन सैनी के साथ दिनेश कसाना, A1TV, Jaipur.